हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक अलबेले दुनिया में लेके चलती हूँ जहाँ पे बहुत सारे अतरंगी नमूने हैं। ये दुनिया बहुत ही अलबेला है। यहाँ पे हर दिन नए नए नमूने आते ही रहते हैं। क्या तुम हमें जुरासिक पार्क लेके जाने वाली हो? भक्त औकात है मेरी। पागल इंसान का औकात देख के बात करना चाहिए। मैंने कोलकाता का निको पार्क नहीं देखा है तो जुरासिक पार्क लेके जाऊंगी। और जुरासिक पार्क रियल में है?
I don't know.
हाँ तो बात ही वैसी कर रही है। ट्रस्ट मी दोस्तों, मैं जिस दुनिया के बारे में बात कर रही हूँ वो जुरासिक पार्क तो नहीं है, पर बहुत ही अतरंगी है। और इस दुनिया का नाम है स्किन केयर का दुनिया। इस दुनिया में हर दिन न्यू अजीब गरीब ट्रेंड्स आते ही रहते हैं और इनमें से कुछ अच्छा होता है और ज्यादातर बाईहात। एंड इस video में आज मैं ऐसे 5 स्किन केयर ट्रेंड्स के बारे में बात करूंगी जो दिखते तो है ट्रेंडी एंड फैशनेबल, बट हमारी स्किन के लिए बहुत ही बुरा है। सो दोस्तों और देर ना करते हुए शुरू करती हूँ। अगर इस video में 50 लाइक्स हुआ एंड इस video से 10 सब्सक्राइबर तो इसका पार्ट 2 video भी आएगा। अगर आप लोग भी इन फालतू ट्रेंड से बचना चाहते हो तो video को लाइक जरूर करना। तो शुरू करते हैं।
तो करना।
दोस्तों इस अलबेले दुनिया का सबसे पहला नमूना है जिसे हमें बिल्कुल भी यूज नहीं करना चाहिए, वो है फेस वाइप्स। अरे पर ये तो कितना अच्छा है, कितना ट्रेंडी एंड फैशनेबल लगता है। इससे हमारा लाइफ कितना ज्यादा आसान हो जाता है।
चुप, बिल्कुल चुप।
दोस्तों फेस वाइप के हेल्प से बहुत ही इजीली महंगे लोग अपने मेकअप को रिमूव कर लेते हैं और डस्टबिन में थ्रो कर देते हैं, जिससे उनका लाइफ इजी हो जाता है। बट इजी लाइफ के चक्कर में अननोइंगली वो लोग अपनी स्किन को नुकसान पहुंचा रहे हैं। According to skin expert, face wipes skin में बहुत ही ज्यादा हार्ड होता है क्योंकि इसमें बहुत ही हार्श केमिकल होता है जो स्किन का नेचुरल ऑयल को डिस्टर्ब कर सकता है एंड स्किन का पीएच बैलेंस को भी हिला सकता है और साथ ही में स्किन को ड्राई एंड इची भी बना सकता है। एंड इससे मेकअप भी पूरी तरीके से रिमूव नहीं होता है और मेकअप स्किन में अगर लगा हुआ रहेगा तो स्किन का क्या होगा खुद ही सोच लो, मतलब स्किन का डैमेज होना तो पक्का ही है। तो क्या अभी भी आप लोगों को लगता है ये ट्रेंडी स्किन केयर हमारे लिए अच्छा है?
No.
इसके बाद दोस्तों इस अलबेले दुनिया का दूसरा नमूना है peel off mask. What peel off mask से तेरा क्या प्रॉब्लम है? बहुत प्रॉब्लम है, पर मेरा नहीं, स्किन का। दोस्तों क्या आप लोग जानते हो पील ऑफ मास्क यूज करके हमें क्या फायदा मिलता है?
नहीं पता।
I know ज्यादातर लोगों को पता भी नहीं होगा, फिर भी यूज करते हैं क्योंकि ये ट्रेंड है और ट्रेंड को तो फॉलो करना बनता ही है। और आप में से कुछ लोग कहेंगे ये फेस मास्क जैसा है इसीलिए यूज करते हैं, बट my dear friend ये फेस मास्क जैसा है, फेस मास्क नहीं है। इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या फेस मास्क का बहुत सारा बेनिफिट है स्किन में और इसका बहुत सारा साइड इफेक्ट।
Really?
दोस्तों पील ऑफ मास्क यूज करने के टाइम तो कुछ फील नहीं होता, बट इसे रिमूव करने के टाइम बहुत ही ज्यादा दर्द होता है और इसे बार बार यूज करने से स्किन का इलास्टिसिटी लूज हो जाता है और स्किन बुढ़ापे के अंधकार में ढकने लगता है। एंड आप लोगों का अगर जल्दी बूढ़ा होना है तो यूज कर लो, मेरा क्या। इसके बाद दोस्तों इस अलबेले दुनिया का तीसरा नमूना है पॉरी स्ट्रिप्स। ये पील ऑफ मास्क जैसा ही है बट ये थोड़ा सा छोटा होता है। इसे नोज या चिन में यूज किया जाता है ब्लैक हेड को रिमूव करने के लिए। हाँ ये तो अच्छी बात है ना, तेरे मुताबिक हम ब्लैक हेड भी रिमूव ना करें। हाँ बात अच्छी है बट ये अच्छा नहीं है, क्योंकि इसे यूज करके सिर्फ ब्लैक हेड रिमूव नहीं होता है, इसके साथ में स्किन एंड हेयर भी रिमूव हो जाता है और जिस वजह से स्किन में इरिटेशन ब्रेकआउट हो सकता है एंड स्किन पोर्स भी ज्यादा बड़ा हो सकता है। और इसे यूज करके 6 से 7 दिन बाद ब्लैक हेड फिर से वापस आ जाता है, मतलब फिर से इसे यूज करना पड़ेगा। इसका मतलब एक मंथ में 4 स्ट्रिप का यूज करना पड़ेगा और एक साल में एक खुद कैलकुलेट कर लो, सब मैं ही करूँ। आप लोग तो video लाइक भी नहीं करते और सब मैं करूँ। आप लोग कैलकुलेट करके कमेंट में बताओ कितना लगेगा। बट दोस्तों सोचो इतना ज्यादा पॉरी स्ट्रिप यूज करने की वजह से स्किन कितना ज्यादा डैमेज होगा। सो मेरे अकॉर्डिंग ये भी सेफ नहीं है। इसके बाद इस अलबेले दुनिया का चौथा नमूना है अल्ट्रासोनिक ब्रश। दोस्तों कुछ लोग मानते हैं हमारा इन्वायरमेंट इतना ज्यादा खराब हो गया है कि सिर्फ हाथों के हेल्प से फेस को पूरी तरीके से क्लीन करना पॉसिबल नहीं है। हमें अल्ट्रासोनिक ब्रश या सिलिकॉन ब्रश का ही यूज करके फेस को क्लीन करना चाहिए। इनके यूज से ही फेस 100% क्लीन होगा। बट दोस्तों इस थॉट से मैं एग्री नहीं करती, क्योंकि हमारा स्किन बहुत ही सॉफ्ट है और इसे हम बार बार ब्रश से क्लीन करेंगे तो स्किन का टॉप लेयर डैमेज हो जाएगा एंड एक्ने प्रोन स्किन की हालत और भी खराब हो जाएगा। और डर्मेटोलॉजिस्ट के मुताबिक हमें स्किन को ज्यादा स्क्रब नहीं करना चाहिए। ज्यादा स्क्रब करने की वजह से हमारा स्किन डैमेज हो सकता है और इन अल्ट्रासोनिक ब्रश या फेस ब्रश से अल्टीमेटली हम स्किन को स्क्रब ही तो कर रहे हैं। आगे आप लोगों की मर्जी, आप लोग इसे यूज करना चाहते हो या नहीं। इसके बाद दोस्तों इस अलबेली दुनिया का पांचवा नमूना है प्यूमिक स्टोन। क्या यार क्रैक्ड हील के डेड स्किन को रिमूव करने के लिए जिसे यूज किया जाता है, मेरे भी पास है ये। इसके हेल्प से डेड स्किन बहुत इजीली रिमूव हो जाता है और हमें लगता है कुछ देर के लिए वाह हमारा क्रैक्ड हील का प्रॉब्लम ही सॉल्व हो गया। बट दोस्तों इसको मैंने खुद यूज किया है और इसको मैं जितना ज्यादा यूज करती हूँ क्रैक्ड हील का प्रॉब्लम उतना ज्यादा बढ़ता ही जाता है, क्योंकि ये डेड स्किन को तो रिमूव करता ही है, साथ ही में सॉफ्ट स्किन को भी क्रैक कर देता है। और इस विंटर ये वाला क्रीम यूज करने के बाद मेरा क्रैक्ड हील का प्रॉब्लम नहीं था, बट एक दिन मैंने इसको मजे मजे में मैंने एरिया में थोड़ा सा घिस किया लिया, एरिया दिखाने के लायक नहीं है। सो ये भी टोटल वेस्ट ही है। सो आज यही तक। I hope आप लोग आज से इन स्किन केयर ट्रेंड से दूर रहोगे एंड किसी के भी इन्फ्लुएंस में नहीं आओगे। सो पसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।